आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। केंद्र सरकार ने प्रदेश के पाँच मेडिकल कॉलेजों में स्नातकोत्तर की 803 सीटें बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी। प्रदेश में यूरिया की किल्लत को लेकर भाजपा का प्रदर्शन कल, वहीं कांग्रेस दिल्ली में केंद्र सरकार की जन विरोधी नीतियों पर करेगी प्रदर्शन। केंद्र सरकार की उपलब्धियों पर उज्जैन में तीन दिवसीय प्रदर्शनी का शुभारंभ कल। और एकलव्य आवासीय स्कूलों की राष्ट्रीय खेलकूद स्पर्धा संपन्न, पदक तालिका में मध्यप्रदेश अव्वल। अब समाचार विस्तार से। केन्द्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की तकनीकी मूल्यांकन समिति ने मध्यप्रदेश के पाँच शासकीय मेडिकल कॉलेजों में स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में 803 सीटें बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इन सीटों को बढ़ाने पर 521 करोड़ रुपए खर्च होंगे। इस खर्च का 60 प्रतिशत केंद्र सरकार और 40 प्रतिशत राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। केंद्र सरकार की मंजूरी से प्रदेश के नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज जबलपुर में पचासी, श्याम शाह मेडिकल कॉलेज रीवा में अट्ठासी, गजराजा मेडिकल कॉलेज ग्वालियर में इक्यानवे, Mahatma Gandhi memorial medical college Indore में एक सौ उनहत्तर, बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज सागर में पिचासी और गांधी मेडिकल कॉलेज भोपाल में दो सौ पिचासी सीटें बढ़ेंगी। प्रदेश में किसानों को हो रही यूरिया की किल्लत को लेकर भाजपा कल प्रदेशव्यापी आंदोलन करेगी। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद राकेश सिंह ने एक बयान में कहा कि केंद्र सरकार द्वारा भेजा गया यूरिया कमलनाथ सरकार के कुप्रबंधन के कारण किसानों को नहीं मिल पा रहा है। इसलिए पार्टी नेता शनिवार को किसानों के साथ धरना देंगे। मंडल स्तर पर दोपहर बारह बजे से तीन बजे तक होने वाले इस आंदोलन के दौरान कृषि उपज मंडियों और सोसायटियों पर भी धरना प्रदर्शन किया जाएगा। वहीं केंद्र सरकार की कथित जनविरोधी नीतियों के खिलाफ कांग्रेस कल दिल्ली में प्रदर्शन करेगी। पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष चंद्रप्रकाश शेखर ने बताया है कि प्रदेश में बड़ी संख्या में पार्टी के नेता और कार्यकर्ता इस आंदोलन में हिस्सा लेने के लिए दिल्ली रवाना हो गए हैं। ये कार्यकर्ता प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष और मुख्यमंत्री कमलनाथ की अगुवाई में इस आंदोलन में भाग लेंगे। संसद पर 2001 में हुए हमले में शहीद हुए लोगों को आज श्रद्धांजलि अर्पित की गई है। लोकसभा में इसके बाद संसदीय कार्य राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने दुष्कर्म की घटनाओं पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी की टिप्पणियों का मुद्दा उठाया। उन्होंने टिप्पणियों को आपत्तिजनक बताते हुए राहुल गांधी से माफी मांगने की मांग की। इस मुद्दे पर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी सहित सत्तारूढ़ के सदस्य सदन के बीचों बीच आ गए। जवाब में विपक्षी सदस्य भी हंगामा करने लगे। इसके चलते लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने सदन की कार्यवाही पहले बारह बजे तक और फिर अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी। वहीं राज्यसभा की कार्यवाही भी अनिश्चितकाल के लिए स्थगित हो गई।
ऊर्जा उत्पादन और पर्यावरण संरक्षण को लेकर सिंगरौली में आज से दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की शुरुआत हुई। कोल इंडिया द्वारा आयोजित इस सम्मेलन में 200 से ज्यादा प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। सम्मेलन में पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बगैर ऊर्जा उत्पादन को बढ़ाने के तरीकों पर विचार विमर्श किया जा रहा है। इसके लिए कोयले के उत्पादन से लेकर ऊर्जा उत्पादन स्थल तक उसे पहुंचाने की तकनीकी पर एक प्रदर्शनी भी लगाई गई। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा है कि नागरिकता कानून को लेकर उनकी सरकार का वही रुख होगा जो कांग्रेस नेतृत्व तय करेगा। नई दिल्ली में आज मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि कांग्रेस संविधान की मूल भावना के विपरीत किसी निर्णय को स्वीकार नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि बेहतर होता कि प्रधानमंत्री इतने महत्वपूर्ण विषय पर कानून बनाने से पहले सभी मुख्यमंत्रियों से चर्चा करते। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने प्रदेश के कई हिस्सों में कल हुई बारिश और ओलावृष्टि से फसलों को हुए नुकसान का सर्वे जल्द शुरू करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि संकट की इस घड़ी में सरकार किसानों के साथ है, किसानों की हर संभव मदद की जाएगी। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार bulletin यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर airnews भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या airnews ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं। सूचना और प्रसारण मंत्रालय के रीजनल आउटरीच ब्यूरो भोपाल द्वारा कल से उज्जैन में केन्द्र सरकार की उपलब्धियों पर एक प्रदर्शनी लगाई जा रही है। शासकीय माधव कला एवं वाणिज्य महाविद्यालय परिसर में आयोजित इस प्रदर्शनी का शुभारंभ दोपहर बारह बजे केन्द्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री थावर चंद्र गहलोत करेंगे। प्रदर्शनी के बारे में पत्र सूचना कार्यालय भोपाल के अपर महानिदेशक प्रशांत पाठरावी ने आकाशवाणी को बताया कि सुबह दस बजे प्रदर्शनी स्थल से सिंगल यूज प्लास्टिक के प्रति जन जागरूकता के लिए एनसीसी की ओर से एक रैली भी निकाली जाएगी।
केंद्र सरकार की पिछले छह महीनों की उपलब्धियों एवं कल्याणकारी योजनाओं पर आधारित कठोर एवं साहसी निर्णयों के परिणाम इस विषय पर एक मल्टीमीडिया कार्यक्रम प्रदर्शनी का आयोजन प्रादेशिक लोक संपर्क ब्यूरो की तरफ से उज्जैन में चौदह से सोलह के दरमियान ये आयोजित किया गया है। और दोपहर को बारह बजे सामाजिक न्याय मंत्री श्री थावरचंद गहलोत इस विशेष प्रदर्शनी का उद्घाटन करेंगे।
खबरों में आगे बढ़ेंगे। उच्चतम न्यायालय ने दो महिला कार्यकर्ताओं की उस याचिका पर कोई आदेश देने से इनकार कर दिया है, जिसमें उन्होंने पुलिस सुरक्षा में सबरीमला मंदिर जाने की अनुमति मांगी थी। प्रधान न्यायाधीश एस ए बोबडे की अध्यक्षता में पीठ ने कहा कि यह मुद्दा बहुत संवेदनशील है, इसलिए अदालत स्थिति को और विस्फोटक नहीं बनाना चाहती। पीठ ने यह भी कहा कि सुविधा के लिए संतुलन की जरूरत है, इसलिए आज इस मुद्दे पर कोई आदेश पारित नहीं किया जा रहा है।
भारतीय प्रशासनिक सेवा के वरिष्ठ अधिकारी रवि मित्तल सूचना और प्रसारण मंत्रालय के नए सचिव होंगे। श्री मित्तल अमित खरे का स्थान लेंगे, जिन्हें उच्च शिक्षा विभाग में सचिव नियुक्त किया गया है। इनके अलावा सुनील कुमार खनन विभाग और प्रवीण कुमार कौशल उद्यमिता विभाग में सचिव होंगे, जबकि राजेश भूषण ग्रामीण विकास विभाग और सुनील कुमार पंचायती राज विभाग के नए सचिव बनाए गए हैं। उमरिया जिले के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में पंद्रह दिसंबर से अनुभूति कैंप का आयोजन किया जाएगा। इस दौरान पंद्रह जनवरी तक टाइगर रिजर्व क्षेत्र में स्कूली छात्रों को वन एवं पर्यावरण की जागृति करने के लिए अठारह जागरूकता शिविर आयोजित किए जाएँगे, जिसमें प्रदेश के विभिन्न जिलों से चयनित बाईस सौ छात्र छात्राएँ भाग लेंगी। वन्य प्राणी और पर्यावरण जागरूकता विषय पर चित्रकला, निबंध, वाद विवाद और संगीत प्रतियोगिताएँ भी इस अवसर पर आयोजित की जाएँगी। भोपाल में खेली गई राष्ट्रीय एकलव्य खेलकूद प्रतियोगिता आज संपन्न हो गई। इस प्रतियोगिता में पचास स्वर्ण, उनतीस रजत और उन्नीस कांस्य पदक जीतकर मध्यप्रदेश शीर्ष पर रहा, जबकि तेलंगाना ने तैंतीस स्वर्ण, अड़तीस रजत और तीस कांस्य पदक जीतकर दूसरा स्थान हासिल किया। उत्तराखंड तीसरे स्थान पर रहा, उसने अठारह स्वर्ण, अठारह रजत और सात कांस्य पदक जीते। इस पाँच दिवसीय खेलकूद प्रतियोगिता में बीस राज्यों के चार हजार से अधिक खिलाड़ियों ने विभिन्न खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। रायसेन जिले में प्रतिभा पर्व के दौरान एक लाख बाईस हजार विद्यार्थियों का मूल्यांकन किया गया। सीहोर जिले के खटपुरा में मलेरिया से दो बच्चों की मौत के बाद स्वास्थ्य अमला गाँव में पहुँच गया। यहाँ पचास से ज्यादा मलेरिया प्रभावित मरीजों का इलाज किया जा रहा है। सागर में मादक पदार्थ की लत से होने वाले नुकसान और उससे निपटने में पुलिस की भूमिका पर एक प्रशिक्षण कार्यशाला का आयोजन किया गया। पुलिस अधीक्षक अमित सांधी ने कहा है कि नशे से उबरने के लिए जागरूकता की जरूरत है। बैतूल जिले में दो हजार छह सौ इकतालीस मीट्रिक टन यूरिया पहुँच गया है। प्रशासन ने कहा है कि जिले में यूरिया की पर्याप्त उपलब्धता है। संस्कृति मंत्री डॉक्टर विजयलक्ष्मी साधौ ने महेश्वर के काशी विश्वनाथ घाट पर अंतर्राष्ट्रीय फिल्म सूटेबल बॉय की शूटिंग का शुभारंभ किया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्र सरकार ने प्रदेश के पाँच मेडिकल कॉलेजों में स्नातकोत्तर की 803 सीटें बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी। प्रदेश में यूरिया की किल्लत को लेकर भाजपा का प्रदर्शन कल, वहीं कांग्रेस दिल्ली में केंद्र सरकार की जन विरोधी नीतियों पर करेगी प्रदर्शन। केंद्र सरकार की उपलब्धियों पर उज्जैन में तीन दिवसीय प्रदर्शनी का शुभारंभ कल। और एकलव्य आवासीय स्कूलों की राष्ट्रीय खेलकूद स्पर्धा संपन्न, पदक तालिका में मध्यप्रदेश अव्वल। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए कल सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर। नमस्कार।